अगर आपके दांतों में सड़न पैदा हो रही है, अगर आपके मुंह से बदबू आ रही है, अगर आपके दांत हिल रहे हैं या फिर दांतों में कीड़ा लग गया है, मसूड़ों में सूजन हो गई है, मसूड़ों से पस निकल रहा है, मसूड़ों में दर्द हो रहा है, तो ये जो नुस्खा आज आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसानी से आप इसे घर बैठे ही कर सकते हैं। इसका कुछ दिन प्रयोग करने से आपका पायरिया जड़ से चला जाएगा, मुँह की बदबू ठीक हो जाएगी, मसूड़ों में सूजन, मसूड़ों में दर्द, मसूड़ों में पस आने की समस्या खत्म हो जाएगी। दांतों में दर्द हो, दांत हिलते हो या फिर दांतों में कीड़ा हो, सभी प्रकार की समस्या में लाजवाब है यह बेहतरीन आयुर्वेदिक नुस्खा। दोस्तों, तो अगर आप इन सभी समस्याओं से जूझ रहे हैं, सभी समस्याओं से अगर आप पीड़ित हैं, तो आपको करना क्या है, आपके यहाँ आसपास एक पौधा मिलता है जिसको कहते हैं लटजीरा। इसे लटजीरा, चिरचिटा, ओंगा या फिर कहीं कहीं इसे पत्थर, जो कभी कभी इसे पत्थर चट्टा भी कह देते हैं, क्योंकि इसकी जो जड़ होती है ना वो पथरी को तोड़ने में काम आती है। हालांकि पत्थर चट्टा कोई एक दूसरा पौधा होता है, लेकिन इसे भी कहीं कहीं पत्थर चट्टा बोल देते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको लटजीरा तलाशना है। देखिए, लटजीरा का जो पौधा होता है वह सब जगह आराम से मिलता है और यह बड़ी मात्रा में होता भी है। तो लटजीरा आपको लेना और ताज़ा हरा लटजीरा, आप जहाँ पर भी ताज़ा हरा लटजीरा मिल जाए ना, तो रोज़ाना आप उसकी दस पत्ते, बस रोज़ाना दस पत्ते उसको तोड़ लिया करें और तोड़ने के बाद उसे साफ पानी से धो लिया करें और धोने के बाद उसमें अगर हो सके तो दो लौंग और पांच काली मिर्च मिला करके और ऐसे ही मुँह में रख करके धीरे धीरे चबाएं और इतना चबाएं, इतना चबाएं कि चबते चबते यह बिल्कुल चटनी से भी महीन हो जाए। तकरीबन पाँच से दस मिनट तक आप इस लटजीरा के पत्ते, लौंग और काली मिर्च को मुँह में रख करके अच्छे से चबाएं और जब ये बिल्कुल महीन हो जाए तो फिर इसे पाँच मिनट के बाद इसको थूक दें और फिर थूकने के बाद दस मिनट बाद कुल्ला कर लें। ऐसा आप मात्र कुछ ही दिन करते हैं तो देखेंगे कि मुँह संबंधी सभी प्रकार की समस्याएं बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं। और इतना ही नहीं, अगर जिस सीज़न में ये लटजीरा नहीं मिलता है तो वहाँ पर क्या करें, आप इस लटजीरा के पत्तों को तोड़ लें बड़ी मात्रा में और साथ में आप बराबर की मात्रा में ले लें नीम की पत्तियाँ, इन दोनों को सुखा लें और उसमें सुखाने के बाद उसमें पाँच ग्राम आप लौंग और तीन ग्राम काली मिर्चा मिला करके और पीस करके चूरन फॉर्म में रख लें। बस, जिस समय ये ताज़ी मिलती है उस समय ताज़ी उपयोग करें और जब ये ताज़ी नहीं मिलती तो उस समय इसका चूरन जो पेस्ट ना, उसको बना करके दांतों से, दांतों में उंगली की सहायता से रगड़ें। ऐसा करने से भी सभी प्रकार की समस्याएँ खत्म हो जाती हैं। चाहे वह दांतों का हिलना हो, दांतों में कीड़ा हो, दांतों में सड़न पैदा हो, वह सब ठीक हो जाती है। पायरिया, मसूड़ों में सूजन, मसूड़ों का पस निकलना, जितने भी व्याधियाँ वो खत्म हो जाता है। और हाँ, जिनको अधिकतर मुँह के छाले होते हैं ना, तो मुँह के छालों को दूर करने के लिए भी यह बड़ा ही बेस्ट, बहुत ही लाजवाब है। देखिए, लटजीरा और नीम ये सब जगह आराम से मिल जाती है। कोई भी बहुत ही ईजी तरीका से यह नुस्खा कर सकता है, यह उपाय आजमा सकता है और रिजल्ट जरूर मिलेगा। जो काफ़ी मेडिसिन खा करके या फिर टूथपेस्ट मंजन करके जो नहीं मिल रहा, वह इस छोटे से नुस्खे से ज़रूर से ज़रूर लाभ पा सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।